गंगा सदा नीरा और सदा पवित्र कहलाती है। दो हज़ार चौदह में उत्तराखंड में सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट की कुल क्षमता इकसठ दशमलव पाँच मिलियन टन प्रतिदिन थी। प्रदूषित जल गंगा में मिल रहा था। गंगा की अविरलता और निर्मलता को बनाए रखने के लिए नमामि गंगे अभियान की शुरुआत हुई। परिणाम जमीन पर दिखने लगे। गंगा को अविरल करने के लिए उत्तराखंड के सत्रह शहरों में बत्तीस परियोजनाओं को अनुमति दी गई। एक सौ तिरपन एम एल डी प्रतिदिन क्षमता वाले एस टी पी का निर्माण एवं पुराने इकसठ दशमलव पाँच एम एल डी में से पैंतालीस एम एल डी प्रतिदिन की क्षमता वाले एस टी पी का विकास किया गया। हरिद्वार की जगजीतपुर में अड़सठ एम एल डी और सराय में सत्ताईस एम एल डी, ऋषिकेश के लक्कड़ घाट में छब्बीस एम एल डी, मुनि की रेती के चौरपानी में पाँच एम एल डी, चंदेश्वर में सात दशमलव पाँच एम एल डी एस टी पी और बद्रीनाथ में एक एम एल डी और शून्य दशमलव शून्य एक एम एल डी के दो नए एस टी पी प्लांट शामिल हैं। इसके बाद दो हज़ार चौदह के मुकाबले अब उत्तराखंड में सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट की प्रतिदिन की क्षमता साढ़े तीन गुना बढ़कर दो सौ चौदह दशमलव पाँच एम एल डी हो गई है। परिणाम स्वरूप गंगा की गुणवत्ता में सुधार होगा। प्रधानमंत्री ने स्वयं इन सभी परियोजनाओं का वर्चुअल उद्घाटन किया, साथ ही चंडी घाट पर बने गंगा संग्रहालय का लोकार्पण किया और rowing down the Ganges book का भी अनावरण किया। पी एम ने कहा कि हमने नमामि गंगे मिशन को सिर्फ गंगा जी की साफ सफाई तक ही सीमित नहीं रखा, बल्कि इसे देश का सबसे बड़ा और विस्तृत नदी संरक्षण कार्यक्रम बनाया है।
हम नई सोच, नई अप्रोच के साथ आगे बढ़े। हमने नमामि गंगे मिशन को सिर्फ गंगा जी की साफ सफाई तक ही सीमित नहीं रखा, बल्कि इसे देश का सबसे बड़ा और विस्तृत नदी संरक्षण कार्यक्रम बनाया।
इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने कहा कि Prayagraj कुंभ में गंगा जी की निर्मलता को दुनिया भर के श्रद्धालुओं ने अनुभव किया था। अब हरिद्वार कुंभ के दौरान भी पूरी दुनिया को निर्मल गंगा स्नान का अनुभव होगा। उन्होंने कहा कि नमामि गंगे को स्वच्छ गंगा के अलावा अब एक समग्र कार्यक्रम बनाया जा रहा है, जिसमें गंगा किनारे जैविक खेती और मेडिसिनल प्लांट लगाने के प्रयास हो रहे हैं।
अब नमामि गंगे अभियान को एक नए स्तर पर ले जाया जा रहा है। गंगा जी की स्वच्छता के अलावा अब गंगा से सटे पूरे क्षेत्र की अर्थव्यवस्था और पर्यावरण के विकास पर भी फोकस है। सरकार द्वारा उत्तराखंड सहित सभी राज्यों के किसानों को जैविक खेती आयुर्वेदिक पौधों की खेती का लाभ दिलाने के लिए व्यापक योजना बनाई गई है।
गंगा की अविरलता और निर्मलता के लिए गंगा की मुख्य धारा और गंगा की सहायक नदियों की स्वच्छता के लिए गोमुख से गंगा सागर तक सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट की श्रृंखला तैयार की गई है, ताकि दूषित जल गंगा में ना बहे। उत्तराखंड में की गई इन तमाम योजनाओं के लोकार्पण से निश्चित तौर पर नमामि गंगे को बल मिला है। चंद्रशेखर।